हेलो एवरीवन, सभी का welcome है Yet Your English Tutor पे। शुरू करेंगे आज की क्लास को टाइम्स ऑफ इंडिया के इस प्यारे से एडिटोरियल के साथ। Urban Dilemma इसका टाइटल है। देखिए, इंडिया में एक अजीब सी चीज़ आप देखेंगे जो आपको काफ़ी कम कंट्रीज़ में देखने को मिलेंगी। अगर आप मुंबई में जाएं, बेंगलोर में या चेन्नई में जाएं, इनफैक्ट दिल्ली में भी जाएंगे, आपको पचास सत्तर मंजिला इमारतें मिल जाएंगी बड़ी आसानी से, और एक दो नहीं बहुत सारी। इन इमारतों के बाजू में आपको मिल जाएंगी झोपड़पट्टियाँ, यानी कि अर्बन स्लम्स। तो ऐसी अनइवन सी ग्रोथ इंडिया में क्यों हो रही है? एक तरफ इमारतें पचास सौ मंजिल की, दूसरी तरफ लोगों के पास घर भी नहीं है। तो ये Urban Dilemma आर्टिकल में बड़े अच्छे से एनालाइज करके आपको बताया गया है। शुरू करेंगे इस आर्टिकल को अपने क्विज के साथ में। मैं चाहता हूँ जो भी चीज़ें आप सीखें इन क्वेश्चंस पे आप अप्लाई करें और आठ में से आपको आठ मार्क्स मिले। सॉल्यूशन क्लास के लास्ट में करवाएंगे क्विज के, ऑफकोर्स। आइए क्लास को शुरू करते हैं। कह रहा है जी Urban Dilemma. डिलेमा का मतलब होता है धर्म संकट। इसके लिए बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं हमारे पास, क्वांड्री, डिफ़िकल्टी, प्रेडिकामेंट, और एक ईडियम भी है बहुत बहुत प्यारी सी, हॉब्सन्स, हॉब्सन्स चॉइस। ठीक है, हॉब्सन्स चॉइस का मतलब होता है एक तरफ कुआं एक तरफ खाई। ऐसी चॉइस जो चॉइस है ही नहीं आपके पास, है ना। कुआं है खाई है तो कोई चॉइस थोड़े ना है, इसको बोलते हैं अंग्रेजी में हॉब्सन्स चॉइस। कह रहे जी Urban Dilemma आ गई है भारत में। अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर को, शहरों के ढांचे को अगर आप देखें तो धर्म संकट में फंस जाएंगे। और बात हो रही है जी ट्वेंटी के ब्यूटिफिकेशन की। जी ट्वेंटी से पहले शहरों को नकली तौर पे ब्यूटी, ब्यूटीफाई करने की, उनको डेकोरेट करने की, स्लम्स को ढक देंगे ताकि लोगों को दिखे नहीं कि शहर में स्लम्स हैं। तो ये ब्यूटिफिकेशन ड्राइव जो हो रही है उस पर बात होगी। चलिए टाइटल पैराग्राफ्स को देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है जी that parts of cities are beautified for events like G twenty is okay, that they are in shambles most times is not. कितना प्यारा लिखा हुआ सेंटेंस है। कह रहा है जी दैट, ये बात की, कौन सी बात, कि जो पार्ट्स है कुछ सिटीज़ के, शहरों के कुछ हिस्से हैं, उनको ब्यूटीफाई किया जाता है, उनको सुंदर बनाया जाता है, डेकोरेट किया जाता है। और किसके लिए? इवेंट्स के लिए जो है जी ट्वेंटी जैसे, लाइक जी ट्वेंटी। कह रहे that is okay, ये बात बिल्कुल सही है, हमें इससे कोई परेशानी नहीं है। कह रहे लेकिन दैट, ये बात की कि ये सब हिस्से शैम्बल्स में हैं, अफरा तफरी में है, अराजकता में है, बुरे हालात में है, ज़्यादातर वक्त most times that is not, ये चीज़ is not okay. समझे मेरी बात को? आप सुंदर बना रहे हो शहर को, रंग रोगन कर रहे हो जी ट्वेंटी से पहले, हमें भी अच्छा लगता है, आप करवाओ, अच्छी चीज़ है। लेकिन जो रंग रोगन जिन चीज़ों को कर रहे हो वो चीज़ें वैसे की वैसे ही बनी हुई हैं काफ़ी वक्त से, ये चीज़ हमें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। दैट की वर्ब है is, that की वर्ब है is, parts की वर्ब है आर, that की वर्ब है यहाँ पे is not, दे की वर्ब है आर, दे आया है पार्ट्स के लिए।
समझ गए ना सेंटेंस? चलिए अब यहाँ पे ग्रामर कॉन्सेप्ट करवाएंगे आपको फटाफट से। काफ़ी बच्चों ने तो गेस कर लिया होगा इस वर्ड को देखते ही, शैम्बल्स को। ये कुछ ट्रिगर वर्ड्स होते हैं ना इंग्लिश में, जिनको देखते ही आपको ग्रामर का कॉन्सेप्ट याद आ जाए या कोई कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में ताज़ा हो जाए, तो ये शैम्बल्स भी वैसा ही वर्ड है। इस वर्ड के पीछे एस लगा हुआ है, लेकिन इसकी खासियत ये है, ये उन नाउन्स में से अंग्रेजी में जो पीछे तो एस लेते हैं लेकिन एक्चुअल में सिंगुलर होते हैं। अब ये वो सारे नाउन्स मैं आपको दिखा देता हूँ एक साथ एक ही स्क्रीन पे। ये बीमारियाँ सारी की सारी, एड्स, रिकेट्स, मम्स, डायबिटीज़, पीछे एस आ रहा है, लेकिन ये बीमारी प्लूरल नहीं है, डायबिटीज़ तो सिंगुलर ही है। इसके नाम में एस लगा हुआ है तो एस को देख करके इसको प्लूरल वर्ब दे करके मत आ जाना। वैसे ही सब्जेक्ट्स हैं सारे पढ़ाई लिखाई वाले, politics, mathematics, social studies, thermodynamics, electronics, तो ये सारे जो वर्ड्स हैं इनके पीछे एस लगा हुआ है, लेकिन ये सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं, है ना। जैसे कुछ गेम्स हैं बिलियर्ड्स और ड्रॉट्स, अब ये सिंगुलर गेम्स हैं, जैसे हॉकी है, क्रिकेट है, वैसे बिलियर्ड्स नाम का एक गेम है, पीछे का एस देख करके ये मत सोच लेना ये कोई प्लूरल गेम है, गेम तो सिंगुलर ही होगा। और वैसे ही दो स्पेशल नाउन्स हैं हमारे पास, शैम्बल्स और मीन्स। शैम्बल्स का मतलब होता है बुरे हालात में, अफरा तफरी में, और मीन्स का मतलब होता है किसी काम को करने का उपाय या तरीका। अगर शैम्बल्स वर्ड या मीन्स का इस्तेमाल कर रहे हो तो इनके पहले ए या ऑल या एनी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। याद रखें शैम्बल्स वर्ड जनरली अपने पहले अ लेगा 99% केसेस में। मैंने तो बहुत ही कम जगह देखा है कि शैम्बल्स वर्ड के आगे ए ना लगाओ। आज टाइम्स ऑफ इंडिया वाले ने लगा दिया है, लेकिन टेक्निकली यहाँ पे अ शैम्बल्स लिखा हुआ होना चाहिए था, ठीक है। फिर देखो ये तीन वर्ड्स ऐसे हैं, स्पीसीज, सीरीज और वेयर अबाउट्स, जो सिंगुलर भी है और प्लूरल भी है। स्पीसीज एक सिंगुलर नाउन भी है, एक प्लूरल नाउन भी है। एस को लगा हो तब भी आप इसको प्लूरल और सिंगुलर बना सकते हैं, समझ गए ना। सिंगुलर स्पीसीज भी स्पीसीज ही होती है, एस जो है सिंगुलर में भी आएगा। वेयर अबाउट्स का मतलब होता है अता पता, सीरीज का मतलब होता है श्रृंखला। अब मैं कुछ क्वेश्चंस बना के दिखाता हूँ आपको, समझ में आए कॉन्सेप्ट कैसे अप्लाई करना है। The human species has या have the highest level of cognizance and aptitude. आदमी की प्रजाति के पास, स्पीसीज के पास सबसे ज़्यादा कॉग्निजेंस और एप्टीट्यूड है, सबसे ज़्यादा अवेयरनेस और मेंटल कैपेसिटी है। एप्टीट्यूड मतलब रीजनिंग करने की कैपेसिटी, कॉग्निजेंस मतलब जनरल सेंस है ना, कॉमन सेंस। अब मुझे बताओ ह्यूमन स्पीसीज प्लूरल है या सिंगुलर है? आदमी की प्रजाति की बात हो रही है ना। स्पीसीज वर्ड तो बेचारा एस लेता ही है पीछे, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो। तो यहाँ पे आपको हैज का इस्तेमाल करना है, सिंगुलर है स्पीसीज, ये आपको देखते ही पता लग जाना चाहिए, ठीक है। Has the highest level of cognizance and aptitude. लेकिन दूसरा सेंटेंस देखो, मैनी एनिमल स्पीसीज हैज या have the ability to think and reason. बहुत सारी जानवरों की प्रजातियों के पास भी ये क्षमताएं हैं सोचने की और लॉजिक लगाने की। एनिमल स्पीसीज मैनी यानी बहुत सारी, स्पीसीज वर्ड पे कोई फर्क नहीं पड़ता, सिंगुलर में भी स्पीसीज, प्लूरल में भी स्पीसीज, लेकिन दूसरे वाले केस में ये प्लूरल है इसलिए यहाँ पे हैव लेगा।
समझ गए? लॉजिकली समझना, देखो कोई रूल रट्टा कुछ नहीं लगाना, आपको मैंने सिस्टम बताया और उसका लॉजिक बताया, अब लॉजिक के हिसाब से क्वेश्चंस को सॉल्व करो। थर्ड को देखो, governments use foreign exchange reserves as a mean या means to bringing stability when their economies are in a shamble या शैम्बल्स। सरकारें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को यूज करती हैं एक उपाय के तौर पे स्टेबिलिटी लाने का, जब उनकी इकॉनमीज जो हैं बहुत अफरा तफरी में, बुरी हालात में, शैम्बल्स में होती हैं। यहाँ पे उपाय की बात हो रही है, उपाय के लिए सही वर्ड है मीन्स, उपाय एक ही है इसलिए अ मीन्स भी बिल्कुल सही होगा इस केस में, there is no problem, a means आप लिखेंगे। और वैसे ही शैम्बल्स वर्ड का मतलब होता है अफरा तफरी, लेकिन इसके पहले आप अ लगाएंगे, इसको शैम्बल नहीं लिखते, इसको शैम्बल्स ही लिखते हैं, ठीक है। चलो लास्ट सेंटेंस आपको ऐसा होमवर्क दे रहा हूँ, सभी लोग इसको कमेंट्स में पोस्ट करें। हर डायबिटीज़ हैज़ या have entered a dangerous phase, उसकी जो मधुमेह है, डायबिटीज़ या शुगर की बीमारी है, वो एक डेंजरस फेज में एंटर कर चुकी है, खतरनाक चरण में, खतरनाक फेज में घुस चुकी है। तो क्या लगाऊं यहाँ, हैज़ लगाऊं या हैव लगाऊं? चलो सभी डालो कमेंट्स में, खुद से प्रैक्टिस करो, कॉन्फिडेंस लाओ, यही जो है सीखने की कला है। चलिए आगे बढ़े, आर्टिकल की वोकैब पे बढ़ते हैं। सारे वोकैबुलरी वर्ड्स आपके साथ एक साथ शेयर करेंगे ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। एक लाइक और एक शेयर, शेयर क्लास को ज़रूर से दें, और जिन बच्चों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है ज़रूर से अपनी एंड्रॉयड और आईओएस ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप पे आपको सभी कोर्सेज मिलेंगे जिनमें पर्सनली आपको गाइडेंस मिल जाती है। राइटिंग के कोर्स में आपको लिखना सिखाया जाता है, आप लिख सकते हैं सत्तर से अस्सी घंटों में। इस कोर्स पे कुछ डिस्काउंट चल रहे हैं, फ़ायदा ले सकते हो इस कूपन कोड की मदद से आज। इसी तरीके से यूपीएससी कंप्लीट माइग्रेशन कोर्स में आपको UPSC prelims, mains, answer writing, essay, précis, grammar, vocab, everything is covered in this course. Hindi से, गुजराती से, बंगाली से, पंजाबी से आप इंग्लिश में माइग्रेट कर सकते हैं यूपीएससी किसी भी सिविल सेवा एग्जाम के लिए, इसका भी फ़ायदा ले सकते हैं। बैंकिंग का कोर्स भी अवेलेबल है जिसमें प्रीलिम्स, मेंस सभी बैंकिंग एग्जाम्स की आपको तैयारी करवाई जाती है। इसी तरीके से सभी एसएससी एग्जाम्स का भी फुल प्रैक्टिस पैकेज अवेलेबल है। Download the app today, comment section में ऐप का लिंक रखा है। चलिए अब आगे बढ़े, क्लास को शुरू करें। ये कॉन्टैक्ट नंबर है टीम से बात करने का व्हाट्सएप के थ्रू। चलिए वोकैब शीट अपनी Urban Dilemma से, डिलेमा से शुरू करेंगे। डिलेमा आप देख चुके हैं, धर्म संकट को बोलते हैं, डिफिकल्ट सिचुएशन को बोलते हैं। डिलेमा के लिए सारे सिनोनिम्स हैं, Hobson choice, bind, quandary, predicament. आज ये हॉब्सन चॉइस नाम का वर्ड मैंने ईडियम जो है आपसे आर्टिकल में क्विज के अंदर पूछा है। At the start of the second wave of the pandemic, the nation was in a dilemma over the necessity of lockdowns. Pandemic की दूसरी लहर की शुरुआत में पूरा देश एक डिलेमा में था, एक धर्म संकट में था, और जो धर्म संकट था नेसेसिटी को लेकर के, जरूरत को लेकर के लॉकडाउन्स की, ठीक है, dilemma over the necessity of lockdowns. चलिए नेक्स्ट वर्ड अपना केओस, बहुत बार आता है वर्ड, आप देख ही पाते होंगे इसको।
डिसऑर्डर या अराजकता को बोलते हैं केओस। सारे इसके सिनोनिम्स भी हैं, havoc, mayhem, turmoil, upheaval, uproar, shambles, pandemonium, muddle, है ना। चलिए आज आप हैवक नाम का वर्ड भी आर्टिकल में देखेंगे और शैम्बल्स नाम का वर्ड भी आर्टिकल में देखेंगे। After the Taliban took over Kabul there was an atmosphere of chaos on the streets. जब तालिबान ने कब्जा जमा दिया काबुल पे तो एक एटमॉस्फेयर था, वातावरण था अराजकता का वहाँ की स्ट्रीट्स पे, सड़कों पे। याद रखें हैवक वर्ड जो है अपने आगे रीक लेता है। रीक का मतलब होता है किसी चीज़ को कोज करना कि वो अकर हो, कोज समथिंग टू अकर। और हैवक का मतलब होता है अराजकता। व्हेन यू रीक हैवक, आप अराजकता को पैदा करते हैं। तो ये को-लोकेटरी वर्ड्स हैं, हमेशा एक दूसरे के साथ में आपको मिलेंगे, ठीक है, रीक हैवक। चलिए नेक्स्ट वर्ड अपना पर्सपेक्टिव। पर्सपेक्टिव का मतलब होता है व्यू पॉइंट या नजरिया। They try to look at the problem from a different perspective. उन्होंने कोशिश की कि प्रॉब्लम को एक अलग नज़रिए से, डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखें। इसको परसेप्शन, माइंडसेट, आउटलुक या पेनोरमा भी बोलते हैं। You will see this word in the article, in the article today. एक और वर्ड आपके लिए नया, फ्रेनेटिक। फ्रेनेटिक और फ्रेंटिक, फ्रेनेटिक और फ्रेंटिक या फ्रेंजिड एक ही वर्ड्स है। इसका मतलब होता है कोई चीज़ जो बहुत वाइल्ड हो और एजिटेटेड हो। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आपने कभी मधुमक्खियाँ आपका पीछा कर रही हों तो वो बड़ी फ्रेंटिक या फ्रेंटिक या फ्रेनेटिक सिचुएशन है। मधुमक्खियाँ जंगली होकर के आपके पीछे पड़ जाएं या कोई आपके पीछे डॉगी पड़ जाए, है ना, इस तरह से एकदम काटने को आए, खाने को आए, गर्म जोशी के साथ में, ठीक है। तो वहाँ पे इस वर्ड का जो है सही इस्तेमाल आप कर सकते हैं। Several ambulances rush towards the accident spot at frantic pace. कह रहा है बहुत सारी एम्बुलेंसेज जो है वो रश टुवर्ड कर रही थी, भाग रही थी एक्सीडेंट स्पॉट की तरफ, एक बहुत ही वाइल्ड पेस के साथ में, बहुत ही एजिटेटेड रफ्तार के साथ में। चलिए ये वर्ड आर्टिकल में देखेंगे नया आपके लिए। लास्ट फ्रेजल वर्ब अपने पास स्प्रूस अप। स्प्रूस अप करना पता क्या होता है? आपने कभी कभी गार्डनर को देखा होगा, माली को, है ना, बगीचे में वो क्या करता है, झाड़ियों को काट काट के अलग अलग जो है शेप देता है। किसी झाड़ी को ऐसा बना देगा, किसी को काट के ऐसा बना देगा, समझे? तो ये क्या करता है वो, ये काट छटाई का काम करता है स्प्रूस अप करने का। स्प्रूस अप का मतलब होता है चीज़ों को वेल ग्रूम करना, नीट एंड क्लीन करना। अब ऐसा नहीं है स्प्रूस अप सिर्फ गार्डन में होगा, ऐसा नहीं है। अगर आप किसी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्लास में जाएंगे तो वो आपकी पर्सनैलिटी को स्प्रूस अप कर देंगे। अगर आप किसी बिजनेस स्कूल में जाएंगे तो वो लोग भी आपको स्प्रूस अप करेंगे, वेल ग्रूम करेंगे। आपका कपड़े पहनने का, बोलने का, चलने का और सोचने का हर अंदाज को थोड़ा सोफिस्टिकेटेड बनाएंगे, ठीक है। तो डेकोरेट करना जैसा इसका मीनिंग होता है, चाहे बगीचे में करें या चाहे किसी इंसान को करें। तो ये फ्रेजल वर्ब जो है कटाई छटाई वाली आर्टिकल में आप देखेंगे। The company has employed an advertising agency to spruce up, spruce up its public image. Company ने एम्प्लॉय किया है एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी को ताकि वो डेकोरेट कर सके, वेल ग्रूम कर सके, साफ कर सके कंपनी की पब्लिक इमेज को।
इसको ड्रेसअप करना या टिटिवेट करना बोलते हैं। टिटिवेट एक हाईली एडवांस्ड वर्ड है, मैं खुद भी भूल जाता हूँ इस वर्ड को, जितनी बार इस वर्ड को देखता हूँ ना मुझे इसका मीनिंग याद नहीं होता, फिर मैं इसको डिक्शनरी में चेक करता हूँ। तो ये टिटिवेट जो है ना स्प्रूसअप का ही सिनोनिम होता है, याद रख सको तो बड़ी अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आर्टिकल पे आ जाओ। एक समरी दें आपको किस बारे में लिखा हुआ है। देखो समरी यही है कि Urban Dilemma है ये। एक तरफ बड़ी बड़ी जो है शहरों में बड़ी बड़ी मंजिलों वाली इमारतें और दूसरी तरफ मिलेंगे आपको झुग्गी झोपड़ियाँ। और इन झुग्गी झोपड़ियों को छिपाने के लिए जब भी जी ट्वेंटी जैसा कोई भी कॉन्फ्रेंस होता है तो सरकार इनके आगे दीवार बना देती है, है ना, इनके आगे कुछ जो है डेकोरेशन कर देगी ताकि जो है आने वाले गेस्ट लोगों को ये झुग्गियाँ जो है दिल्ली मुंबई में दिखाई ना दे। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि जितना पैसा तुम ये ब्यूटिफिकेशन पे खर्च करते हो ना, उतना पैसा इन झुग्गियों वालों को बसाने पे खर्च कर दो। शहरों में पानी भर जाता है आपके बेंगलोर जैसी सिटीज़ के अंदर, क्योंकि सारा ध्यान है आपका ब्यूटीफाई करने पे शहर को। बड़े हाईवेज बनाएं, बहुत ज़्यादा जो है आप <clears throat> फ्लाई ओवर्स बनाएं। उससे पहले ज़रूरी चीज़ है कि आप जो है स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज बनाएं जहाँ से पानी बाहर निकल सके, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स बनाएं जहाँ पे गंदा पानी साफ़ हो सके। तो आप बेसिक नेसेसिटी पे पैसा खर्च करो, ना कि शहरों को डेकोरेट करने पे। ये डेकोरेशन जो है पब्लिक के पैसे की चोरी है, उसकी खराबी है। तो आज की टोन है क्रिटिसाइजिंग, सरकार को क्रिटिसाइज कर रहा है टाइम्स ऑफ इंडिया का एडिटोरियल, और साथ में सजेस्ट कर रहा है सरकार को क्या सही रास्ता होना चाहिए। शुरू करें आर्टिकल को। कह रहा है जी, the decoration drive that is getting into frenetic gear in Delhi ahead of the G twenty leaders summit is playing out a template that has already been tested in other cities across the country. कह रहा है जो डेकोरेशन ड्राइव चल रही है, ड्राइव का मतलब अभियान, डेकोरेशन का मतलब है सजावट। कह रहा है जो सजावटी अभियान चल रहा है, और कौन सा अभियान, जो गेट इनटू कर रहा है, जो एंटर कर रहा है, जो घुस रहा है फ्रेनेटिक गियर में, उस गियर में, उस फेज में जो फ्रेनेटिक है, वाइल्ड है, एजिटेटेड है, इंटेंस है, बहुत तेजी के साथ पूरा जो है सजावट का काम दिल्ली में हो रहा है। कह रहा है ये सारा सजावटी काम जो है ना पब्लिक के पैसे पे दिल्ली में, और कब हो रहा है, जी ट्वेंटी लीडर्स की समिट से पहले, इनके शिखर सम्मेलन से पहले। कह रहा है ये सारी ड्राइव, ये सारा अभियान प्ले आउट कर रहा है, अनफोल्ड कर रहा है या हैपन कर रहा है, अकर कर रहा है। और कैसे ये प्ले आउट कर रहा है, उस टेम्पलेट के तौर पे, उस रुझान के तौर पे। टेम्पलेट क्या होता है, फिक्स सा एक परफॉर्मा, हर बार वैसा ही होता है, आपको पहले से ही पता हो। तो एक उस रुझान की तरह है, उस टेम्पलेट की तरह है जो कि पहले से ही टेस्ट किया जा चुका है, जिसको पहले से ही आजमाया जा चुका है भारत के दूसरे कई शहरों में, in other cities across the country. कह रहा है और कैसे, अल्बीट ऑन स्मॉलर स्केल्स, हालांकि छोटे लेवल पे, स्मॉलर स्केल्स पे। तो दिल्ली में डेकोरेशन ड्राइव नई नहीं है, ये डेकोरेशन ड्राइव मुंबई में भी हुई थी दो साल पहले, ये अहमदाबाद में भी हुई थी जब ट्रंप आया था। तो ये हर बार होती है, कुछ नया नहीं है जो इस बार आप देख रहे हैं। ड्राइव आपका सब्जेक्ट है, इज प्लेइंग आउट इसकी वर्ब है। प्ले आउट का मतलब होता है किसी चीज़ का अकर या हैपन होना लेकिन अपना रूप बदलते हुए, परिवर्तित होते हुए, अपनी फॉर्म को चेंज करते हुए, है ना। प्ले आउट को अंग्रेजी में डेवलप, इवॉल्व या ट्रांसलेट इनटू करना भी बोलते हैं। ज़्यादा एडवांस नहीं जाएंगे, मीनिंग का मीनिंग निकाल दो इसका मोटा मोटा कि प्ले आउट करना किसी चीज़ का अपना रूप बदलते हुए घटित होना। टेम्पलेट आपको मैंने बता दिया, फिक्स्ड परफॉर्मा, दैट की वर्ब है has already been tested, that आया टेम्पलेट के लिए, यहाँ पे दैट आया ड्राइव के लिए, तो दैट की वर्ब है इज गेटिंग। यहाँ पे दैट का एंटीसीडेंट सिंगुलर, यहाँ भी दैट का एंटीसीडेंट सिंगुलर, इसलिए दोनों जगह दैट की वर्ब भी सिंगुलर है, इज गेटिंग और हैज बीन टेस्टेड। एंटीसीडेंट पे जरूर ध्यान दिया करो रिलेटिव प्रोनाउंस के, हु, विच, दैट या व्हाट के। चलिए, आल्बीट का मतलब होता है हालांकि या इवन दो या दो। कह रहा है sprucing up of roads and monuments, plastering of summit insignia and other art on public walls, overnight spread of dust free flora and LED lights. These have been a few of the common touch-ups for various G20 meetings. कह रहे हैं जी ग्रूमिंग करना, स्प्रूस अप करना, ब्यूटीफाई करना, मरम्मत करना, खड्डों को भर देना, और किसके, सड़कों के और मॉन्यूमेंट्स के। मॉन्यूमेंट मतलब बड़ी बड़ी मूर्तियां जो लगे हुए हैं, स्टैचूज वगैरह। कह रहे हैं जी इनको ग्रूम करना, फिर प्लास्टर करना या चिपकाना समिट से जुड़े हुए बैजेस को, इंसिग्निया को या सिंबल्स को, है ना। जी ट्वेंटी का कहीं पे एम्बलम बना देना, कहीं उसका मार्क बना देना, और दूसरे कई आर्ट को पब्लिक वॉल्स पे। और रातों रात जो स्प्रेड है, फैलाव है ऐसे फ्लोरा का, ऐसे पौधों का जो डस्ट फ्री हैं, जिन पे मिट्टी नहीं लगती, और एलईडी लाइट्स का। कह रहा है ये सारी जो तामझाम होती है ना पब्लिक के पैसे पे, ये सारी तामझाम जो है ये रहे हैं अ फ्यू, कुछ एक, वो कॉमन से टचअप, वो कॉमन सी ग्रूमिंग की ट्रिक्स जो वेरियस जी ट्वेंटी मीटिंग्स में आती हैं, अलग अलग शहरों में हमने देखी हैं। तो कहीं पे रोड को साफ करने लगते हैं, कहीं पे दीवार पे कुछ चिपकाने लगते हैं, लाइटें लगा देते हैं एलईडी, तो ये सब होता आ रहा है और जी ट्वेंटी में हमने अलग अलग शहरों में होते हुए देखा है। दीज आए इन सभी के लिए, दीज की वर्ब है हैव बीन, लिंकिंग वर्ब है यहाँ पे परफेक्ट टेंस में, मेन वर्ब कोई एक्शन में है नहीं, तो द हैव के बाद में बिन लगाया गया है, ठीक है। टचअप यानी ग्रूमिंग, किसी चीज़ को थोड़ा सा डेकोरेट करना, तैयार करना। फ्लोरा मतलब प्लांट्स, पौधे। इंसिग्निया मतलब ऑफिशियल बैज, ऑफिशियल जो है मार्क या निशान। तो जी ट्वेंटी का इंसिग्निया भी तो होगा ना, कुछ एम्बलम होगा। स्प्रूसिंग अप आप समझ चुके हैं, किसी चीज़ को सुंदर बनाना, वेल ग्रूम करना। मॉन्यूमेंट आप समझ तो जानते होंगे, मूर्तियों को, बुतों को और स्टैचूज को बोला जाता है जो अपने सर्कल्स पे लगे रहते हैं। कह रहा है जी there is nothing objectionable about such improvements. कह रहा है इन इंप्रूवमेंट्स के बारे में कुछ भी ऑब्जेक्शनेबल नहीं है, हमें कोई भी परेशानी नहीं है इन इंप्रूवमेंट से, देयर इज नथिंग ऑब्जेक्शनेबल। कह रहा है yet in many cities all this beautification raises questions for citizens. कह रहा है फिर भी बहुत सारे शहरों में ये सारी जो डेकोरेशन है, ब्यूटिफिकेशन है, ये जो सारी स्प्रूसिंग अप है, ये खड़ा करती है क्वेश्चंस को, सवालों को आम आदमी के लिए, फॉर सिटीजन्स। ब्यूटिफिकेशन की वर्ब है रेजेस, रेज का मतलब है खड़ा करना, ठीक है। राइज और रेज के बीच का फर्क जानते हैं ना, राइज मतलब खड़ा होना, रेज मतलब खड़ा करना। तो रेज एक ऐसी वर्ब है जो एक्टिव में जरूर अपना एक ना कोई ऑब्जेक्ट लेगी, तो रेज इज क्वेश्चन। कह रहा है in Mumbai for example the potholes getting filled for a bit and the curtaining of slums have been criticised as V P V V I P appeasement. कह रहा है अगर फॉर एग्जाम्पल आप मुंबई में देखें, इन मुंबई जो पॉट होल्स का फिल्ड होने का काम है, पॉट होल्स कौन से होते हैं? आपके रास्ते के गड्ढे, सड़क पे जो बने होते हैं ना, जिनमें आपकी गाड़ी फंस जाती है बार बार। कह रहा है जी उनका फील्ड होने का काम है थोड़ा बहुत, फॉर ए बिट। और जो कर्टनिंग है, जो पर्दा लगा के छुपाने का काम है, कर्टन करना, कंसील करना, हाइड करना। कह रहा है जो क्लॉकिंग है या कंसीलमेंट है या जो हाइडिंग है मुंबई की झुग्गी बस्तियों की, इनको क्रिटिसाइज किया गया है वीवीआईपी अपीजमेंट के तौर पे, बाहर से आने वाले बड़े लोगों को रुझाने या खुश करने वाले तरीकों के तौर पे, है ना। सब चीज़ों को, गड्ढों को भर दो, स्लम को छुपा दो, बाहर से वीवीआईपी आए उसको देख, उसको देख के इंडिया में बुरा बुरा फील ना हो। चलिए, दो सब्जेक्ट्स हैं आपके पास यहाँ पे, पॉट होल्स और कर्टनिंग, ठीक है, दोनों की वर्ब है have been criticised passive voice में। सब्जेक्ट दो हैं इसलिए वर्ब को भी प्लूरल रखा गया है। अपीजमेंट मतलब तुष्टिकरण, किसी को खुश करना, किसी को चापलूसी करके, समझ गए ना, उस तरीके से हैप्पी करना, आपके लिए राजी करना। कह रहा the touch-ups end up highlighting how bad the year around ground reality is. कह रहा है ये सारे जो टचअप हैं, जो सारी डेकोरेशन है, ये एंड अप होती है, इस मुकाम पे पहुंचती है। और क्या मुकाम है? हाईलाइट करने का, जोर दे करके, प्रकाश दे करके दिखाने का, कितनी बैड जो है पूरा साल ज़मीनी हकीकत होती है, ग्राउंड रियलिटी इज. ठीक है, सेंटेंस बड़ा आसान सा है। एंड अप के बाद में आप वर्ब के आईएनजी फॉर्म देखेंगे, क्योंकि अब यहाँ पे एक वर्ब के अप जो है प्रेपोजिशन है और अपने बाद में जीरंड ही लेगा, नाउन या जीरंड लेगा, तो एंड अप के बाद में हाईलाइटिंग लिखा हुआ है, रियलिटी की वर्ब हो गई इस। आगे बढ़ो, छोटा सा ये आर्टिकल ये कह रहा है जी नेक्स्ट पैराग्राफ में, the quality of life in Indian cities suffers not only in comparison to the west. कह रहा है जो लाइफ की क्वालिटी है इंडियन सिटीज़ में, ये सफ़र करती है, ये सहती है, ना केवल उस कंपैरिजन में जो है रिच वेस्ट से, बहुत ही अमीर पश्चिमी देशों से। तो ये जो सारी बातें हमने की हैं, ये पाकिस्तान से कंपेयर नहीं कर रहे हैं हम, बांग्लादेश से कंपेयर नहीं कर रहे हैं। ऑफ कोर्स वहाँ से बहुत अच्छी हालात हैं, यहाँ पे बहुत अच्छी सड़कें हैं, सब कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे लेवल का है, लेकिन हम अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज से, जर्मनी से, फ्रांस से और यूके से। कह रहा है अगर क्वालिटी ऑफ लाइफ देखें इंडियन सिटीज़ की, तो ये सफ़र करती है ना केवल वेस्टर्न कंट्रीज़ के कंपैरिजन में, अच्छा और किसके कंपैरिजन में सफ़र करती है? Many of our Asian neighbours have also raced far ahead in recent decades. हमारे बहुत सारे एशियन नेबर्स जो हैं, एशियाई पड़ोसी देश जो हैं, वो भी रेस कर गए हैं बहुत आगे, फार अहेड, हाल के कुछ दशकों में, रिसेंट डेकेड्स में।
चलिए, मैनी की वर्ब है have raised, raise far ahead करना, बहुत आगे चले जाना। यहाँ पे जिन कंट्रीज़ की बात की जा रही है उन कंट्रीज़ को मैंने निकाल दिया है क्योंकि आर्टिकल बहुत लंबा हो रहा था। अब ये बात कर रहे हैं हांगकांग की, सिंगापुर की, है ना, समझ पा रहे हो ना, थाईलैंड की, तो वहाँ से कंपैरिजन करेंगे तो इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर आपको थोड़ा सा पीछे मिलेगा। कह रहा है जी gated communities have provided private islands of world class living but these can hardly be immune to overall urban disrepair. कह रहे हैं जो गेटेड कम्युनिटीज़ हैं, गेटेड कम्युनिटी पता है वो क्या होती हैं? शहर बस जाता है पूरा चार दीवारी के अंदर आजकल, प्राइवेट शहर, उसको बोलते हैं गेटेड कम्युनिटी। पाँच हज़ार मकान होंगे, चार दीवारी होगी, पचास गार्ड होंगे, बीस गेट्स होंगे, अंदर बड़े बड़े टावर बने होंगे, हर टावर में दो सौ घर घर होंगे, है ना, बड़े बड़े स्पेशियस, नीचे गार्डन्स, पार्किंग, आजकल हर बड़े शहर में आपको मिलेगा। कह रहा है जी इस तरह की जो गेटेड कम्युनिटी हैं, गेट लगा करके पूरा जो स्वर्ग बसा रखा है, कह रहा है इन कम्युनिटीज़ ने प्रोवाइड किया है प्राइवेट आइलैंड्स को। और ये प्राइवेट आइलैंड्स कैसे हैं? वर्ल्ड क्लास लिविंग के, जहाँ पे बड़ा अच्छा आपको जीवन स्तर मिलता है। कह रहे हैं लेकिन ये हार्डली ही इम्यून होंगे, ऐसी कम्युनिटीज़ बहुत ही मुश्किल से ही इम्यून होती हैं ओवरऑल अर्बन डिसरिपेयर को लेकर के। ओवरऑल मिलाकर के जो शहरों में मरम्मत की ज़रूरत है, डिसरिपेयर का जो काम हो रहा है, डिसरिपेयर समझते हैं आप, चीज़ें खराब हो रही हैं लेकिन आप उनको रिपेयर नहीं कर रहे हैं। तो गेटेड कम्युनिटी से जब बाहर निकलोगे तब तो शहर असली दिखाई देगा ना, चाहे आप गेटेड कम्युनिटी में कितना भी अच्छे तरीके से वर्ल्ड क्लास लिविंग स्टाइल को जी सकें। समझ गए? गेटेड कम्युनिटी की वो है have provided, have provided, these की वो है कैन बी। हार्डली का मतलब होता है बड़ी ही मुश्किल से, इम्यून टू का मतलब होता है किसी चीज़ के सामने आप पे कोई असर ना होना। तो इन कम्युनिटीज़ पे ऐसा नहीं है कि कोई असर नहीं होता अर्बन डिसरिपेयर का। इन कम्युनिटी में भी लोग बाहर आते हैं जॉब्स के लिए, तो देखते हैं बाहर सड़कें टूटी हुई हैं। गेटेड कम्युनिटी के अंदर तो सब कुछ ही अच्छा होता है। चलिए समझ गए ना क्या कहना चाह रहा हूँ मैं। यहाँ पे ग्रामर कॉन्सेप्ट भी है, थोड़ा सा फ्लो बनाते हैं फिर इस कॉन्सेप्ट पे आएंगे, हार्डली वर्सेज हार्ड, इन दोनों एडवर्ब्स को कैसे यूज़ करना है। कह रहे जी last year's flooding of Bengaluru elite tech parks serve this reminder vividly. कह रहे जी लास्ट ईयर की जो फ्लडिंग थी बेंगलुरु के एलीट टेक पार्क्स की, टेक पार्क्स कौन से बेंगलोर के, जहाँ पे जो टेक बड़े बड़े बिलियनर्स मिलियनर्स रहते हैं, है ना, बाहर की कंपनियों के सीईओ, टेक्नोलॉजी जो फील्ड के अंदर जो बड़ी कंपनी है। कह रहा है बेंगलुरु का ये जो पॉश इलाका है टेक पार्क्स वाला, जहाँ आठ आठ दस दस करोड़ के घर हैं, कह रहा है इसकी जो फ्लडिंग हुई थी लास्ट ईयर, यहाँ पे जो बाढ़ आई थी, कह रहा है इसने सर्व किया था इसी रिमाइंडर को बड़े ही विविड और वाइब्रेंट तरीके से, बड़े ही क्लियर और डिस्टिंक्ट मैनर में। समझ गए? वहाँ अंदर दस करोड़ का घर है, बड़ी अच्छी सुविधा है, लेकिन अगर बाहर बाढ़ आएगी तो अंदर भी बाढ़ आ जाएगी उस कम्युनिटी के, चाहे आपका घर कितना भी महंगा हो। फ्लडिंग की वो है सर्व्ड। फिर क्या हुआ? कह रहा है जी this year the rains have combined with substandard drainage to wreak havoc across North India. और कह रहा है इस साल देखें तो रेन्स ने कंबाइन कर दिया है, और किसके साथ में कंबाइन हो गई हैं, ये जुड़ गई हैं सब स्टैंडर्ड ड्रेनेज के साथ। ड्रेनेज का मतलब होता है पानी की निकासी।
बरसाती पानी को बोलते हैं, उसकी ड्रेनेज को, है ना। सब स्टैंडर्ड का मतलब होता है जो ज़्यादा अच्छी ना हो। तो तेज बारिश और कम निकासी, इन दोनों को कंबाइन हो जाने से रीक हैवक हुआ है, बहुत सारी अराजकता फैली है। हैवक समझते हैं ना, अराजकता, पेंडेमोनियम। तो और कहाँ पे? पूरे नॉर्दर्न इंडिया में, पूरे उत्तर भारत में। दिल्ली में बाढ़ आई, हरियाणा में बाढ़ आई, हिमाचल में बाढ़ आई, क्योंकि ड्रेनेज अच्छा नहीं है और बारिश तेज हो गई इस बार। चलिए, रेन्स की ओवर हैव कंबाइंड, रीक हैवक एक साथ आता है, मैंने आपको बताया था। रीक को कभी कभी रैक लिख करके देता है आपका एग्जामिनर, तो रैक हैवक गलत है, याद रखना। रैक हैवक नाम का कोई फ्रेज नहीं है, फ्रेज एक्चुअल में रीक हैवक। कह रहा है जी still new flyovers remain louder priorities than more sewage treatment plants और ड्रेन वर्क्स। कह रहा है फिर भी नए फ्लाईओवर्स जो हैं, नए जो ब्रिजेस जो हैं वो बने हुए हैं, ज़्यादा बड़ी प्रायोरिटीज़, ज़्यादा ज़ोरों शोरों से हमारी प्राथमिकता, और बजाय किसके, गंदे पानी को साफ करने वाले सीवेज प्लांट से, ट्रीटमेंट प्लांट से, या फिर ड्रेन वर्क से, बरसाती पानी को तेज़ी से निकालने वाली स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज के। तो इनकी बात कोई नहीं कर रहा क्योंकि ये सेक्सी नहीं है। कोई पॉलिटिशियन ये नहीं बोलेगा कि मैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाऊंगा, किसी को मतलब ही नहीं है। लेकिन ज़रूरी तो यही है, सबसे सबसे ज़रूरी तो ये है कि ड्रेन वर्क्स बने, शहर में पानी आए बरसाती और पानी फटाफट निकल जाए। सेक्सी क्या लगता है सुनने में? बड़ा फ्लाईओवर बनेगा, बड़ी सड़क बनेगी, हाईवे बनेगा, एक्सप्रेसवे बनेगी, तो सारी ऐसी चीज़ों की बात ही देश में होती है, बुनियादी चीज़ों पे कोई बात नहीं करता। फ्लाईओवर्स की ओवर रिमेन। कह रहा है this pivot on showiness worsens our situation where urban infrastructure has fallen behind, far behind today's needs. कह रहा है ये जो पिवट है आपका, जो झुकाव है, और किस पे, शोइनेस पे, सारा जो आपका जोर है, जो पिवट है, जो फोकल पॉइंट आपका झुकाव है, दिखावे पे, शोइनेस पे, बड़ा फ्लाईओवर, बड़े जो है एक्सप्रेस पे। कह रहा है ये बद से बदतर बना रहा है सिचुएशन को, हालात को, जहां हमारा अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर बिहाइंड कर चुका है, बहुत पीछे फॉल कर चुका है, रह चुका है आजकल की नीड्स के हिसाब से, टुडेज नीड्स के हिसाब से। कह रहा है जी let alone tomorrow's, let alone का मतलब है छोड़ ही दो, बात ही मत करो, नॉट टू मेंशन, टुमारोज यानी कल की। तो कल की नीड का तो पता नहीं कब बनेगा, आज की नीड के हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत पीछे रह गया अर्बन हमारा शहरों का, क्योंकि सारा झुकाव, सारा पिवट नेताओं का और पब्लिक का, वोटर का और पॉलिटिशियंस का सेक्सी चीज़ों पे है, शोइनेस पे है, फ्लाईओवर्स पे है, और समझ गए ना इन चीज़ों पे, बड़े बड़े मूर्ति बना दो, इतनी ऊंची इतनी लंबी। चलिए इंफ्रास्ट्रक्चर की वो है हैज़ फॉलन। लेट अलोन एक फ्रेज है अंग्रेजी में, इसका मतलब होता है not to mention, adverbial phrase है। लेट अलोन को हिंदी में बोलते हैं बात ही मत करो, ठीक है, बात ही मत करो, लेट अलोन। चलिए लास्ट पैराग्राफ है, आ, एक ग्रामर कॉन्सेप्ट है, करवा दूं क्या फटाफट से, देख लो। अंग्रेजी में हार्डली और हार्ड दो अलग अलग वर्ड्स हैं, और मैं देखता हूँ ज़्यादातर लोग इन वर्ड्स को इंटरचेंजेबली यूज़ कर देते हैं इनके अलग अलग मीनिंग होने के बावजूद। हार्डली का मतलब होता है बड़ी मुश्किल से या ना के बराबर, मेरे पास हार्डली थोड़ा सा पैसा है, I have hardly any money, या मेरे पास हार्डली, मेरे पास बहुत ही कम टाइम है, I have hardly any time. समझ गए ना, ना के बराबर है, बड़ी मुश्किल से, क्लोज टू नथिंग, वहाँ पे हार्डली वर्ब का इस्तेमाल करना है। और हार्ड जो वर्ड है ना, हार्ड का मतलब होता है बहुत जोरों से, विद फोर्स और रिगर। किसी ने आपको थप्पड़ मारा तो उसने स्लैप किया आपको हार्ड, हार्डली नहीं किया, हार्ड। हार्डली का मतलब पता है क्या, बड़ी मुश्किल से स्लैप किया, उसने तो जोरों का मारा आपको। तो हार्डली और हार्ड को कंफ्यूज मत करना। मीनिंग दोनों के आपने निकाल लिए, अब इनकी पोजीशन भी देख लो। हार्डली आएगा मेन वर्ब से पहले, हार्ड आएगा मेन वर्ब के बाद। समझ गए। लिंकिंग वर्ब के केस में दोनों ही लिंकिंग वर्ब के बाद आ जाते हैं। वैसे हार्डली को आप मेन वर्ब से, एक्शन वर्ब से पहले देखेंगे और हार्ड को एक्शन वर्ब के बाद देखेंगे। चलो अब इसको देखेंगे टेक्निकली कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में मिलेंगे, बैंकिंग, एसएससी और दूसरे जो एग्जाम्स हैं आपके रेलवेज वगैरह के। कह रहे the girl punched her attacker hardly, लड़की ने पंच किया अपने अटैकर, अटैकर को, अपने हमलावर को घूंसा मारा बहुत जोरों का। हार्डली का मतलब होता है बड़ी मुश्किल से मारा या ना के बराबर मारा, ऐसा नहीं है, हम बताना चाह रहे हैं घूंसा जोरों का मारा। आई बात समझ में? जोरों का घूंसा मारा है तो हार्ड लिखो और फिर इसकी पोजीशन भी चेक करो। पंच वर्ब के बाद आ रहा है हार्ड, आप इसको यहाँ भी रख सकते थे और आप इसको यहाँ भी रख सकते थे, पंच हार्ड हर अटैकर, ठीक है। जनरली एडवर्ब को वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में नहीं रखा जाता, इसलिए मैं पंच और उसके ऑब्जेक्ट जो अटैकर है उसके बाद में एडवर्ब को रख रहा हूँ, ठीक है। सही जो इसकी न्यूट्रल पोजीशन है वो ऑब्जेक्ट के बाद होनी चाहिए। समझ गए हार्डली का हार्ड क्यों बनाया, जोरों का पंच मारा लड़की ने। A false tongue will speak truth hardly, एक झूठी जुबान ना के बराबर ही या बड़ी मुश्किल से ही सच बोलेगी। फॉल्स टंग, झूठी जुबान, तो ना के बराबर सच बोलेगी तो हार्डली वर्ड ठीक है, हार्डली वर्ड तो ठीक है, लेकिन इसकी दिक्कत ये है ये वर्ड आएगा वर्ब से पहले, तो विल हार्डली स्पीक ट्रूथ, ठीक है। मेन वर्ब जो है स्पीक, उससे पहले लिखेंगे हार्डली, हेल्पिंग वर्ब के बाद। The little boy spoke so softly that I could hear him hardly, छोटा बच्चा इतना धीमे से बोलता था कि मैं उसे बड़ी मुश्किल ही सुन पाया। बड़ी मुश्किल सुन पाया, बच्चा बहुत धीमे बोलता था, हार्डली सुन पाया। अगर हार्डली सुन पाया तो ये वर्ड तो सही है, लेकिन पोजीशन को सही करो, I could hardly hear him. Helping verb और मेन वर्ब के बीच में रखा जाएगा, ना कि ना कि एंड में, ठीक है। चलिए कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, बहुत आसान है मेरे ख्याल से, एक बार में समझ सकते हो। नोट्स बना लेना इसके, आज के क्विज में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब आएंगे लास्ट पैराग्राफ पे। कह रहे जी there is broad expert consensus on the problem. इस पूरी समस्या पे एक बड़ी एक्सपर्ट कंसेंसस है, एक्सपर्ट्स की एक आम सहमति है, एग्रीमेंट है इस पूरी समस्या को लेकर के। क्या क्या एग्रीमेंट है वो अब बताएगा आपको आगे। That there is too little devolution of powers to local government. वो ये कि बहुत ही कम रियल डिवोल्यूशन है। डिवोल्यूशन का मतलब होता है चीज़ों का बंटवारा ऊपर से नीचे की तरफ, दादे से बाप की तरफ, बाप से बच्चों की तरफ, बच्चों से पोतों पर पड़पोतों की तरफ। समझ पा रहे हो? इवोल्यूशन मतलब नीचे से ऊपर जाना और चीज़ों का इकट्ठा होते जाना, डिवोल्यूशन मतलब ऊपर से नीचे आना और चीज़ों का बढ़ते जाना। तो पावर्स का ट्रांसफ़र या हैंडओवर या डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है लोकल गवर्नमेंट की तरफ, नगर पालिका और नगर परिषद की तरफ। एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि ये नहीं होता ना हमारे देश में, पावर्स नहीं आती इनके पास, इसीलिए आज भी अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर की जो है समस्या है। चलिए, हम्म, कंसेंसस यानी अग्रीमेंट, इसकी वर्ब है, कंसेंसस की वर्ब है इस। डिवोल्यूशन आप समझ चुके हैं, बंटवारा नीचे की तरफ, इसकी वर्ब है इस। कह रहे जी an RBI report points out that despite getting constitutional recognition in 1992 there has been no distinct rise in overall municipal revenue since 1946-47। एक आरबीआई की रिपोर्ट ऐसा दावा ठोकती है, पॉइंट आउट करती है इस चीज़ को कि बावजूद मिल जाने के संवैधानिक पहचान या कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन उन्नीस सौ बानवे के जो है संविधान के सुधार में, कह रहे बावजूद उन्नीस सौ बानवे में संविधान की तरफ से कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन मिल जाने के बावजूद कोई भी डिस्टिंक्ट राइज नहीं आया है, कोई भी देखने दिखाई देने वाला उछाल नहीं आया है ओवरऑल म्यूनसिपल रेवेन्यू में, म्यूनसिपालिटीज़ की कमाई में सन उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस से। तो छियालीस सैंतालीस में भी म्यूनसिपालिटीज़ थी, लेकिन बानवे के संविधान संशोधन में इनको आठवीं या नौवीं, आठवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची है ना, वो देख लेना कौन सी इसको अनुसूची में डाला गया। फिर ये संविधान की तरफ से लोकल बॉडीज़ को, अर्बन लोकल बॉडीज़ को मान्यता मिली। मान्यता मिलने के बावजूद तीस सालों में भी इनकी कमाई में कुछ फर्क नहीं आया है। ये उन्नीस सौ चालीस सैंतालीस वाला ही इन्फ्लेशन के हिसाब से एडजस्टेड कमाई आज कर रहे हैं। तो ये आरबीआई की रिपोर्ट हमें बताती है। रिपोर्ट की वो है पॉइंट्स, राइज की वो है, राइज की वो है हैज़ बीन। डिस्पाइट का मतलब होता है बावजूद। लोकल गवर्नमेंट समझते हैं ना आप, पंचायत गाँवों में, शहरों में भी होती है पंचायत इनफैक्ट, और साथ में होती है नगर पालिका या नगर परिषद, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन या म्यूनसिपालिटी। लोकल गवर्नमेंट के पास बहुत सारी पावर्स है, लेकिन उनके पास पैसा नहीं होता। पैसा हो ना तो ये उस लोकेलिटी के हिसाब से लोगों से पूछ करके काम करवाएं। तो इनको ना पावर मिलती है ना पैसा मिलता है, और इसी वजह से समझ गए समस्याओं की जड़ यही है। कह रहा है जी meaningful urban renewal needs local interest and supervision to be in the driving seat. कह रहा है अगर सार्थक अर्बन रिन्यूअल करना है, शहरों को रिन्यू करना है सार्थक तरीके से, मीनिंगफुल तरीके से, तो इसको ज़रूरत है कि लोकल लोगों का इंटरेस्ट उसमें आए और सुपरविजन भी आए, और ये कहाँ हो, ये इंटरेस्ट और सुपरविजन हो ड्राइविंग सीट में सबसे आगे। लोकल आदमी के हिसाब से चीज़ें बने और उसके सुपरविजन में बने, लोग देखें क्या बन रहा है, कैसे बन रहा है, कहीं चोरी तो नहीं हो रही है, तभी अर्बन रिन्यूअल जो है हो पाएगा। रिन्यूअल की वो है नीड्स।
कह रहा है that is how citizens perspectives get incorporated and they feel connected to various projects. कह रहा है इसी प्रकार से दैट इज हाउ सिटीजन्स के जो पर्सपेक्टिव हैं, आम आदमी की जो नज़रिया है वो इनकॉर्पोरेट होता है, शामिल होता है, अंदर इंक्लूड होता है, और वो फील करते हैं जुड़ा हुआ अलग अलग टाइप के प्रोजेक्ट से जो उनके शहर मोहल्ले गांव में हो रहे हैं। इस तरीके से आप लोगों को जो है इंटरेस्ट पैदा करके डेवलपमेंट के काम से जोड़ सकते हो। दैट की वो इज पर्सपेक्टिव मतलब नज़रिया, इसको व्यू पॉइंट या पॉइंट ऑफ व्यू भी बोलते हैं, पेनोरमा भी बोलते हैं, सभी इसके सिनोनिम्स हैं, है ना। अच्छा, दे की वर्ब है फील, दे आया है सिटीजन्स के लिए, ठीक है, दे आया है फॉर सिटीजन्स। कह रहे हैं in Pune it did not even take a week after the G twenty meeting wrapped up for the beautified stretches to return to normal. कह रहे पुणे में एक वीक भी नहीं लगा, it did not take even a week, Pune में एक हफ्ता भी नहीं लगा। और क्या, किस काम में? कह रहे जब जी ट्वेंटी की मीटिंग वहाँ रैप अप हो गई, ख़त्म हो गई, और ये हफ्ता नहीं लगा इस सुंदर बनाए गए, ब्यूटीफाई किए गए, डेकोरेट किए गए स्ट्रेचेस को या शहर के हिस्सों को रिटर्न करने में, नॉर्मल हालातों की तरफ रिटर्न टू नॉर्मल होने में। और वो नॉर्मल हालात क्या हैं? Full of garbage and empty of flowers. शहर ये जो हिस्से हैं ये फुल ऑफ गार्बेज हैं और कोई फ्लावर, कोई फूल पत्ती इन पे लगे नहीं हुए। हफ्ते भर में पुरानी दशा में लौट आए। इट की वर्ब है डिड नॉट टेक, मीटिंग की वर्ब है रैप्ड अप, रैप अप का मतलब चीज़ों का ख़त्म होना, कंक्लूड होना। ब्यूटीफाइड का मतलब है सुंदर बनाया गया, है ना, स्प्रूस्ड अप, डेकोरेटेड। गार्बेज यानी कचरा। चलिए, स्ट्रेच का मतलब होता है एक बड़ा सा हिस्सा। कह रहे जी the crores need to be used better, इन करोड़ों को कहीं और यूज़ करने की ज़रूरत है, हमें कोई डेकोरेशन नहीं चाहिए, आप तो सुंदर सुंदर जो है काम करो, बुनियादी ढांचे को बनाओ ताकि ये करोड़ों को वहाँ खर्च करे जहाँ से लॉन्ग टर्म बेनिफिट मिल सके। करोड़ की वो है नीड। बहुत ही प्यारा आर्टिकल था, मीनिंगफुल, है ना। यही शिक्षा है। अगर आप कोई पूछे ना आपसे कि क्या करोगे पढ़ लिख करके, एक अनपढ़ आदमी और पढ़े लिखे आदमी के बीच का यही फ़र्क है, जो इस फ़र्क को समझ पाए कि क्या तो मैं डेकोरेशन देख रहा हूँ और क्या मैं मीनिंगफुल जो है सुधार देख रहा हूँ समाज में, ढांचे में। जल्दी से अपने क्वेश्चंस देख लो फटाफट से। इस पैसेज से आप क्या इन्फर कर सकते हैं ऑथर की व्यूज़ को लेकर के गेटेड कम्युनिटीज़ पे, ऐसी कम्युनिटीज़ जो एकदम समझ के ना लग्जरी लाइफस्टाइल के साथ में गेटेड चार दीवारी के अंदर होती हैं। तो इनमें से कौन सी चीज़ आपको सही लगती है इन कम्युनिटीज़ के बारे में? ऑथर के हिसाब से आपको बताना है, अपने हिसाब से नहीं बताना। आपके हिसाब से तो अच्छी भी हो सकती हैं, मैं खुद भी ऐसी कम्युनिटी में रहता हूँ, मुझे तो बहुत अच्छी लगती हैं। आपको ये बताना है ऑथर क्या सोचता है ऐसी कम्युनिटीज़ के बारे में। चलिए सेकंड पे आओ, हिंदी कर लेना, आंसर निकल आएगा बड़े आसानी से।
कह रहा है जी मेन कंसर्न क्या है जो एक्सप्रेस किया गया ऑथर के द्वारा शहरों के ब्यूटिफिकेशन एफर्ट्स को लेकर के, तो क्या कंसर्न है ऑथर को, क्या परेशानी है, अगर डेकोरेट हो जाएगा शहर तो क्या दिक्कत लगती है इसको। तो पांच दिक्कतें बताई गई हैं, एक दिक्कत को आपको आंसर बनाना है। मेंस लेवल का क्वेश्चन है, दो आंसर सही बैठेंगे, लेकिन उसको लेना है जो आपको मेन लगे। सेकेंडरी वाले को छोड़ दो, प्राइमरी वाले को पकड़ लो। आंसर फर्स्ट कमेंट में डाल दिया है, वहाँ से मैच कर लेना। हॉब्सन चॉइस, इस ईडियम का मीनिंग पूछा है, ऑफकोर्स आपको आता ही होगा, आता है ना हॉब्सन चॉइस। फ्रेजल वो पूछिए स्प्रूस अप, इसका क्या मीनिंग होता है, है ना, ये भी करवा चुके हैं आपको। सिनोनिम पूछा है इस वर्ड का, मेम का, चार आपके पास वर्ड दिए गए हैं, फ्रेंटिक या फ्रेनेटिक, पर्सपेक्टिव, प्रेडिकमेंट या हैवक। चारों का मीनिंग निकालो, फिर अपने आप मेम का सिनोनिम निकल आएगा। आपको चारों का ही मीनिंग आना चाहिए। इसमें तीन एरर्स मिलेंगी। पहली एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास, दूसरी एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास, और तीसरी एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास। ठीक है, ढूंढो आराम से, मुलाकात लेंगे नेक्स्ट क्लास में। Until then, signing out.